Idhar Ka Raja Kon? कौन? तू। तू नहीं, नाम बोल, नाम। बल्ली। हाँ।
ये वाला वीडियो क्रिएट करने के लिए गाइस हम Alight Motion ऐप का यूज करने वाले हैं। अगर आप लोगों के पास Alight Motion नहीं है तो आप हमारे Telegram channel पर जाकर के या तो फिर आप हमारे वेबसाइट पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। एंड डाउनलोड करने के बाद आप लोग को Alight Motion में दो Preset इंपोर्ट करना है। देखिए यहाँ पे एक बुकमार्क Preset और एक HDR इफेक्ट। तो इन दोनों को इंपोर्ट करने के लिए आपको सिंपली गूगल या तो फिर क्रोम ब्राउजर पे जाना है। एंड वहाँ पे जाने के बाद आप लोग को S B tech Y T dot in search करना है, ठीक है। वहाँ पे आप लोग को हमारा दो वेबसाइट देखने को मिल जाता है, एक SB Tech Y T और दूसरा S B tech Y T two point O. तो आप लोग को टू पॉइंट ओ वाले पे जाना है, ठीक है। वहाँ पे आप लोग को इस वाले वीडियो का पोस्ट मिल जाएगा, उस वाले पोस्ट को ओपन करना है, वहाँ पे जो दोनों Preset है वो मिल जाता है, ठीक है। वहाँ से इसको आप इंपोर्ट कर सकते हैं। एंड अगर आप लोग को Preset इंपोर्ट करने में कोई भी problem आता है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाना, वहाँ पे आप लोग को एक वीडियो का लिंक मिलेगा कि material डाउनलोड कैसे करें, वो वीडियो देख लेना, आप लोग को समझ में आ जाएगा। एंड गाइस Preset इंपोर्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे Alight Motion ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे गाइस आप लोग जो बुकमार्क Preset इंपोर्ट की रहोगे ये आप लोग को ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे आना है। एंड यहाँ पे स्टार्टिंग में कुछ टेक्स्ट वगैरह आप लोग को देखने को मिल जाएगा। एंड आगे आओगे तो आप लोग को कुछ लेयर मिलेगा, ठीक है। तो इन लेयर में आप लोग को अपने फोटोज को रिप्लेस करना है। स्टार्टिंग में आप लोग को कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। अगर आप इसका फॉन्ट वगैरह चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे फोटो रिप्लेस करने के लिए सबसे पहला काम आप लोगों को अपने फोटोज को जिस फोटो का आप स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं उसको आप लोग को नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को प्लस पे टैप करके मीडिया पे आना है। गाइस जिस फोटो का आप स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं वो फोटो आप लोग को यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो मैं कुछ ये वाला ले लेता हूँ। अब ये लेने के बाद आप लोग को इसको थ्री डॉट पे टैप करके यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करके फिल कंपोजिशन एरिया के ऑप्शन पे टैप करना है, ठीक है। अब ये जो है नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में हो जाता है। अब इसको आप जूम करना चाहो, इसको एडजस्ट वगैरह करना हो तो यहाँ से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। देन ये करने के बाद इस फोटो को आप लोग को सेव करना है। तो सेव करने के लिए यहाँ पे टैप करना। इसके बाद एक करेंट फ्रेम एस पीएनजी का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे टैप करके एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पे एक सेव का ऑप्शन आता है, तो सेव पे आपको टैप करना है। फोटो यहाँ पे नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में सेव हो जाता है। अब यहाँ से बैक आकर के इसको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद फिर से प्लस पे टैप करके मीडिया पे आना है और दूसरा फोटो लेना। तो मैं कुछ छह वाला ले लेता हूँ। फिर से आपको थ्री डॉट पे टैप करके फिल कंपोजिशन करना है, ठीक है। एंड इसको भी आपको सेव करना है। तो फिर से यहाँ पे टैप करके करेंट फ्रेम एस पीएनजी पे टैप करना है और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे सेव का ऑप्शन आता है तो सेव पे आपको टैप कर देना है, ठीक है। इस तरीके से आपको लगभग तीन फोटोज को नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में कर लेना है। जब ये हो जाएगा इसके बाद आपको यहाँ पे फोटो रिप्लेस करना है। तो फोटो रिप्लेस करने के लिए गाइस तो यहाँ पे जो टेक्स्ट एंड हो रहा है ना, यहाँ पे ये वाला जो लेयर स्टार्ट हो रहा है, जस्ट इस वाले लेयर पे टैप करके कलर एंड फिल पे आना है। फिर यहाँ पे टैप करना। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑल पे चले जाना है, या तो फिर सेकंड नंबर पे Alight Motion का फोल्डर मिलता है, यहाँ पे आना है। यहाँ पे आपको वो फोटो देखने को मिल जाएगा जो आप नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट किए रहोगे। अब जो फोटो आप स्टार्टिंग में लगाना चाहते हैं वो आप लोग को सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी काफी सारे फोटोज को नाइन इंटू सिक्सटीन में कर रखा है।
तो अब जो फोटो आप स्टार्टिंग में लगाना चाहते हो उसको आप लोग को सेलेक्ट करना है। तो मैं कुछ छः वाले ले लेता हूँ। फिर आप लोग को यहाँ पे प्लस पे टैप कर देना है, यहाँ पे फोटो रिप्लेस हो जाता है, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पे जो आप फोटो लगा रहोगे इसी को आप लोग को आगे के तीन लेयर में और भी रिप्लेस करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट वाले पे टैप करना करना फिर से कलर एंड फील पे आना है एंड उसी फोटो को फिर से सेलेक्ट करके यहाँ पे प्लस पे टैप कर देना है। फिर से नेक्स्ट वाले लेयर पे टैप करके कलर एंड फील पे आना है, फिर से यहाँ पे टैप करना और सेम फोटो लेकर के यहाँ पे फिर से प्लस पे टैप कर देना है, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पे आप लोग जब आगे आओगे ना तो यहाँ पे आप लोग एक डबल बुकमार्क देखने को मिलता है, डबल रेड लाइन, ठीक है। तो जस्ट इस तो यहाँ पे गाइस जस्ट इसके पहले वाले लेयर तक के आप लोग को सेम एक ही फोटो रिप्लेस करते आना है, ठीक है। देखिए इस तरीके से। और जब ये कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे जो डबल बुकमार्क आता है यहाँ से आप लोग को फोटो चेंज करना है। तो इस वाले लेयर पे टैप करना एंड कलर एंड फील पे आकर के यहाँ पे टैप करना। कोई सा भी दूसरा फोटो लेना है तो मैं कुछ छह वाले ले लेता हूँ। फिर आप लोग को प्लस पे टैप कर देना है। देखिए यहाँ पे फोटो आ जाता है। अब यहाँ पे डबल बुकमार्क वाले पे जो आप लोग फोटो लगाए रहोगे ना इसी को आप लोग को फिर से आगे रिप्लेस करते जाना है। तो नेक्स्ट वाले पे टैप करना एंड कलर एंड फील पे आकर के फिर से उसी फोटो को लेना है। देखिए इस तरीके से मैं कुछ छह वाले ले लेता हूँ। फिर से आप लोग को प्लस पे टैप कर देना है। तो इस तरीके से आप लोग को सेम फोटो रिप्लेस करते आना है। फिर से यहाँ पे जब डबल बुकमार्क आएगा यहाँ से आप लोग को फोटो चेंज कर देना है। तो जस्ट इस पे टैप करके फिर से colour and fill and photo select करके प्लस पे टैप कर देना है, ठीक है। एंड आगे भी सेम इसी फोटो को रिप्लेस करते जाना है। तो बस आप लोग को यहाँ पे फोटो रिप्लेस करना है। जब ये कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आप लोग को यहाँ से बैक आकर के यहाँ पे जो आप सेकंड Preset इंपोर्ट किए रहोगे एच डी आर इफेक्ट, ये आप लोग को ओपन करना है। एंड यहाँ पे छह लेयर देखने को मिल जाते हैं। छह लेयर को आप लोग को कॉपी करना है, ठीक है। तो कॉपी करने के लिए किसी भी एक पे लॉन्ग प्रेस करके बाकी को भी सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पे टैप करके कॉपी सिक्स लेयर करना है। बैक आकर के आप लोग को फिर से बुकमार्क फिर शेड ओपन करना है एंड यहाँ पे टैप करके पेस्ट सिक्स लेयर कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पे जो एच डी आर इफेक्ट है वो भी लग जाता है। इसके बाद आप लोग का वीडियो जो है पूरा कंप्लीट बन करके रेडी हो जाता है। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को subscribe करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना एंड कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। अब आप लोग इसको एक्सपोर्ट करना है तो यहाँ पे टैप करना, then export पे क्लिक कर देना। आप लोग का वीडियो जो है गैलरी में सेव हो जाता है।